तो आज शेयर करूँगा मैं आपके साथ में Mushroom Tikka Kaise Banaye हैं। आप इसको घर पर भी बड़े आसानी से बना सकते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और इसको कैसे बनाते हैं, चलो करते हैं रेसिपी को स्टार्ट। तो सबसे पहले हमने जो है पानी को गर्म कर लेना है, उसमें हल्दी डाल देंगे। उसके बाद जो है हम जो है मशरूम को इसके ऊपर डाल देंगे और इसको हल्का सा ब्लांच करेंगे, जिससे जो है मशरूम बॉईल करने से जो है सरिया पे लगाने से टूटता नहीं है। फिर हम इसको अच्छे से वॉश करेंगे इस तरीके से और उसके बाद जो है हम इसके सेट की डंडी को हटा देंगे इस तरीके से। तो ऐसे करके हम सबको इस तरीके से हटा देंगे। उसके बाद हम इसको एक बॉल में लेंगे। तो सबसे पहले डालेंगे सरसों का तेल, उसके बाद डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको अच्छे से मिला लेंगे और उसके ऊपर डालेंगे थोड़ा नमक और उसके बाद जो है ऊपर से डालेंगे थोड़ा गरम मसाला, जीरा पाउडर और उसके बाद डालेंगे लाल मिर्च, उसके बाद डालेंगे थोड़ा सा कस्तूरी, कश्मीरी मिर्च और इसको हम अच्छे से मिला लेंगे और कस्तूरी मेथी भी हल्का सा डालेंगे। उसके बाद हम जो है रेड मैग्नेशन इसके ऊपर से डाल देंगे। इसका वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, तो आप लोग ज़रूर उसको भी देख सकते हैं। तो ये बहुत आसान तरीके से तैयार हो जाता है। तो ये मशरूम टिक्का हमारा मैग्नेशन तैयार है। इसके बाद हम इसको सरिया में लगा लेंगे इस तरीके से। तो हम इसको बड़े आसान तरीके से सरिया में लगा देना है। आप इसके साथ टमाटो, कैप्सिकम वगैरह भी लगा सकते हैं, बट हम इसके ऊपर नहीं लगाएंगे। और इसको स्टफ़ करके भी लगा सकते हैं, वो भी मैं रेसिपी आप लोगों के साथ जल्दी शेयर करूंगा मशरूम स्टफ़ टिक्के की। तो इस तरीके से हमने लगा देना है। जो एक्स्ट्रा मसाला पड़ा हुआ है उसके ऊपर इसके ऊपर टॉपिंग कर लेंगे। उसके बाद जाएगा ये तंदूर में। पाँच से दस मिनट तक हम इसको तंदूर में अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। तो हमें इसको घुमा घुमा कर अच्छे से रोस्ट कर देना है। तो ये हमारा मशरूम टिक्का अच्छे से रोस्ट हो चुका है। अब हम इसको निकालेंगे एक डोंगे में और इसको हल्का सा धनिया डालेंगे, थोड़ा चाट मसाला डालेंगे और हल्का सा नींबू निचोड़ेंगे। तो ये हमारा मशरूम टिक्का बनकर तैयार हो चुका है और इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद जो है हम ये प्लेट में इसको सर्व कर देंगे।
चटनी के साथ में। तो ये जो है हमारा मशरूम टिक्का तैयार है। तो ये वीडियो मैंने बड़े शॉर्ट में और जल्दी में बनाया है। आपको ये वीडियो कैसे लगे मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। अच्छा लगे तो वीडियो को Like, share, कमेंट ज़रूर करना। धन्यवाद।